हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल mindSoft techno. तो गाइस, जैसा कि आप लोग बता रहे थे कि भैया कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन के ऊपर वीडियो बनाइए, तो मैं वेट कर रहा था कि कोई लेटेस्ट अपडेट आए। तो आज लेटेस्ट अपडेट जो आ रखी है कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन की बेसिस पर, उसके रिगार्डिंग मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो गाइस, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। इसमें हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में दायर PIL की, और भी कई सारी बात हैं जो कि मुझे इस वीडियो में करनी है और मुझे बताना है कि एक्चुअल में अगर कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन कैंसिल होता है तो आपको किस बेसिस पर मार्क्स देने चाहिए और क्या ये सही डिसीजन है कि कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन कैंसिल किया जाए और स्टूडेंट को पास किया जाए। क्या ये सही डिसीजन है, CBSE को इस पर कदम उठाना चाहिए या नहीं। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है, कोविड-19 के कारण सारी एग्जामिनेशन पर इफेक्ट पड़ा है। आप सभी को पता है 13 तारीख को class 12th board examination and 15 तारीख को आपका क्लास 10th board examination का रिजल्ट अनाउंस हुआ। इसमें जिन बच्चों की कंपार्टमेंट आई, यानी कि एक दो सब्जेक्ट में जो स्कोर नहीं कर पाए, उनके लिए अब एग्जामिनेशन होना था कंपार्टमेंट का। अब आपको जैसा कि पता है कि 13 जुलाई में आपका रिजल्ट अनाउंस हो रहा है, तो कंपार्टमेंट आपका कब होगा? एक दो महीने के बाद में, ठीक है। और बेसिकली इतना जल्दी नहीं हो सकता, और अभी डेट भी फिक्स नहीं है CBSE की। एक और पॉइंट, अब यहाँ से प्रॉब्लम ये है, अगर एग्ज़ाम होता है आपका कहीं जाके सितंबर, अक्टूबर या नवंबर में, तो आपके साथ में कितनी बड़ी प्रॉब्लम घटने वाली है वो समझो। एक, आपका रिज़ल्ट आने में और ज़्यादा डिले होगा, ठीक है। फिर ज़्यादातर कॉलेजेस के एग्जामिनेशन क्लोज हो जाएंगे, आप कॉलेज में एडमिशन नहीं ले पाएंगे, चाहे ओपन की बात करें चाहे रेगुलर की, ठीक है। तो वहाँ पे आपका पूरा एक साल वेस्ट होने वाला है। तो यहाँ पर मुझे भी लगा कि हाँ, CBSE को इस पर डिसीजन लेना चाहिए था और स्टूडेंट को इस सिचुएशन में, क्योंकि सिचुएशन यार बहुत ख़राब है, पास करना चाहिए। ऐसा करने से या फिर ना पास करने से और डेट को और ज़्यादा डिले करने से स्टूडेंट का नुकसान होगा। ये कहीं ना कहीं बात CBSE को सोचनी चाहिए और मुझे लगता है ऐसा होगा भी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में PIL दायर हुई है, तो इससे नई कई सारी बातें निकल के आएंगी और हो सकता है कि जो आपका एग्ज़ामिनेशन है उसे कैंसिल किया जाए और आपको पास किया जाए, जिस प्रकार से आपके वो स्टूडेंट को पास किया गया जिनके एग्ज़ामिनेशन नहीं हो पाए कोविड-19 के कारण, उनको एवरेज मार्क्स के अकॉर्डिंग पास किया गया, आप लोगों को भी इसी प्रकार से पास किया जाए, ठीक है। या हो सकता है कि ग्रेस मार्क्स की जो बात की गई, अगर उसके बेसिस पे पास कर सकते हैं 5-2 मार्क्स देकर कि स्टूडेंट पास हो जाए, तो वो भी करना बेस्ट रहेगा। बट यहाँ पर डिले करना या फिर एग्ज़ाम कंडक्ट कराना, दोनों ही बातें स्टूडेंट के फेवर में बिल्कुल भी नहीं होंगी, ठीक है। क्योंकि हम सभी को पता है यहाँ कॉलेज के एग्ज़ामिनेशन भी नहीं हो पा रहे, वहाँ स्टूडेंट के एग्ज़ामिनेशन जो स्कूल लेवल पे है उनकी लाइफ को रिस्क में रखना तो कहीं भी ठीक नहीं होगा, ठीक है। आप सभी को पता है फर्स्ट और सेकंड ईयर के पास किए गए हैं, तो क्लास 12th के बच्चे और 10th class के बच्चों को भी करना चाहिए, क्योंकि एग्ज़ाम कंडक्ट करना ऑनलाइन या ऑफलाइन वे में पॉसिबल नहीं है और कहीं भी सेफ नहीं है। बहुत सारे बच्चे ऐसे राज्यों में हैं जहाँ पर बहुत बुरे हालात हैं, चाहे हम बिहार की बात करें या फिर उड़ीसा की बात करें। तो गाइस ऐसे सिचुएशन में एग्ज़ामिनेशन कंडक्ट करना कोई सही डिसीजन नहीं होगा। तो अब देखने वाली बात है कि यहाँ से क्या निकल कर आता है, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन क्या आता है और क्या होती है सुनवाई में बातें, वो सभी जानेंगे। जैसी अपडेट मिलती है आप सभी के साथ में शेयर करेंगे। और आप सभी लोग जैसे कि पता है ये PIL दायर क्यों हुई है, क्योंकि आप सभी लोगों ने ट्विटर पे चाहे फेसबुक पर, व्हाट्सएप पे, हमने भी कई सारी अपने यूट्यूब पर वीडियोस डाली कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन की रिगार्डिंग कि बच्चों को प्रमोट किया जाए, पास किया जाए, और भी कई बातें, जिस कारण ये PIL दायर भी हुई है, ठीक है। और तो यार इसको एक इनिशियल पॉइंट मान सकते हैं और बेस्ट भी होगा अगर यहाँ से डिसीजन आपके फेवर में आता है। जैसे कि आप सभी को पता है पहले भी एग्जामिनेशन इसी कारण कैंसिल किए गए थे, जब सभी स्टूडेंट ने मिलकर एक आवाज़ उठाई थी, बहुत सारे यूट्यूबर्स ने भी मिलकर आवाज़ उठाई थी कि CBSE के एग्जामिनेशन कैंसिल होने चाहिए, कोविड-19 के कारण उनको कंडक्ट नहीं करना चाहिए, वरना बच्चों की लाइफ रिस्क में पड़ सकती है। तो ऐसे ही कंपार्टमेंट वाले बच्चों के साथ में भी होना चाहिए, उनके भी एग्जामिनेशन कैंसिल किए जाने चाहिए। जैसे बाकी बच्चों को पास किया गया वैसे ही कंपार्टमेंट के स्टूडेंट को भी पास किया जाना चाहिए, चाहे एवरेज लेके करिए या फिर किसी और प्रकार से करिए। यहाँ पर बच्चों को पास करना आवश्यक है, because अगर नहीं करते हैं, एग्ज़ाम कराते तो लाइफ रिस्क में जाएगी, और अगर नहीं एग्ज़ाम कराते हैं, डिले करते हैं तो बच्चों का साल बर्बाद होगा। दोनों ही बातें गलत होंगी। तो अब देखना ये है कि सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन क्या होता है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के फेवर में आए। तो जैसी ही अपडेट आती है आपके साथ में शेयर की जाएगी। कोई भी क्वायरी है आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और भी अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक शेयर करें ताकि और भी बच्चों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं एक और अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों। और गाइस सॉरी फॉर that कि वीडियो थोड़ी लॉन्ग हो गई और वॉइस थोड़ी यार प्रॉब्लम में है because थोड़ी हेल्थ इशू है, बट it's okay. And मिलते हैं एक और अपडेट के साथ में।